बांदा शहर को इंदौर की तरह साफ और स्वच्छ एवं सुंदर बनाने का लिया गया संकल्प। बांदा 10 दिसंबर 2021। बांदा शहर को इंदौर शहर की तरह साफ, स्वच्छ और सुंदर बनाने का मेरे द्वारा संकल्प लिया गया है। इस कार्य में समाज के सभी वर्गों के लोग अपना अपना सहयोग प्रदान करें, जिससे बांदा शहर को एक नई पहचान दिलाई जा सके। आयुक्त चित्रकूट धाम मंडल बांदा श्री दिनेश कुमार सिंह ने उपरोक्त विचार सरदार वल्लभ भाई पटेल पार्क में स्वच्छता संबंधी गोष्ठी को संबोधित करते हुए व्यक्त किए। उन्होंने कहा कि सभासद अपने अपने वार्ड को साफ और स्वच्छ बनाने की जिम्मेदारी ले तथा इस कार्य में व्यक्तिगत रुचि लेकर कार्य करें। श्री सिंह ने कहा कि सफाई अभियान के उपरांत सभी वार्डों का निरीक्षण कराया जाएगा तथा जो वार्ड सफाई कार्य में प्रथम, द्वितीय व तृतीय स्थान प्राप्त करेंगे उन्हें पुरस्कृत किया जाएगा। आयुक्त ने नागरिकों से अपील की कि वे अपने अपने घर प्रतिष्ठान से निकलने वाले कूड़े को कूड़ेदान में ही रखें तथा सफाई कर्मचारी अथवा सफाई गाड़ी आने पर ही उसे कूड़ा दें। उन्होंने कहा कि कूड़ा फैलाने वालों का सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल किया जाए। इसी प्रकार सफाई अभियान में अच्छा कार्य करने वालों का भी प्रचार प्रसार किया जाए। आयुक्त ने कहा कि जनसामान्य को जागरूक करने के लिए लगभग पंद्रह दिन से कार्यक्रम चलाया जा रहा है तथा अभी पाँच दिन और लोगों को कूड़ा न फैलाने के लिए जागरूक किया जाएगा। उन्होंने कहा कि 15 दिसंबर के बाद कूड़ा फैलाने वालों के खिलाफ कठोर कार्यवाही करते हुए उनका चालान किया जाएगा। श्री सिंह ने कहा कि न केवल बांदा शहर अपितु मंडल के सभी शहरी निकायों में रात्रि में सफाई कराई जा रही है, जिससे सुबह टहलने व घूमने वालों को शहर साफ सुंदर मिले। उन्होंने कहा कि कूड़ा गाड़ी न आने पर नगर पालिका के कंट्रोल रूम के दूरभाष संख्या नौ चार पाँच तीन तीन चार आठ पाँच आठ चार पर सूचित करें और उसके उपरांत कूड़ा उठवाया जाएगा। महानिरीक्षक पुलिस के शून्य सत्यनारायणा ने गोष्ठी को संबोधित करते हुए कहा कि जनपद के गणमान्य नागरिक एक एक सड़क गोद ले और उसे साफ सुथरा बनाने में पूर्ण सहयोग प्रदान करें। उन्होंने जनपद बांदा शहर के थानाध्यक्ष तथा चेकी प्रभारियों को निर्देश दिए कि वे भी एक एक सड़क की जिम्मेदारी लें और उस सड़क को साफ स्वच्छ बनाने का कार्य करें। श्री सत्यनारायणा ने कहा कि स्वच्छता के क्षेत्र में अच्छे कार्य करने वालों को मेरे द्वारा पुरस्कृत किया जाएगा। उन्होंने कहा कि सड़कों की सफाई के साथ साथ उनके दोनों ओर वृक्षारोपण कराया जाए, जिससे पर्यावरण भी शुद्ध हो सके। जिलाधिकारी श्री अनुराग पटेल ने कहा कि बांदा शहर के सफाई अभियान में सभी लोग अपना अपना सहयोग प्रदान करें, जिससे बांदा शहर स्वच्छता में अपनी नई पहचान बना सके। उन्होंने कहा कि बांदा शहर के प्रत्येक वार्ड में नोडल अधिकारियों के नेतृत्व में जागरूकता का कार्य विगत पंद्रह दिन से किया जा रहा है। जॉइंट मजिस्ट्रेट प्रशासक नगर पालिका बांदा श्री सुधीर कुमार ने कहा कि बांदा शहर को साफ, स्वच्छ व सुंदर बनाने के लिए सफाई अभियान चलाया जा रहा है। उन्होंने लोगों से अपील की कि स्वच्छता को फैशन के रूप में अपनाएं तथा युवा वर्ग इस कार्य में अपना अपना विशेष सहयोग प्रदान करें।
पुलिस उपाधीक्षक नगर ने कहा कि नगर में सफ़ाई अभियान चलने से परिवर्तन हो रहा है तथा लोग साफ़ सफ़ाई के प्रति जागरूक हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि पुलिस विभाग द्वारा सफ़ाई अभियान में जागरूकता का कार्य रुचि लेकर किया जा रहा है तथा बांदा कोतवाली साफ़ सुथरी हो गई है। स्वच्छता गोष्ठी में पूर्व अध्यक्ष नगर पालिका राजकुमार राज, सभासद लल्लू खा, सभासद राकेश गुप्ता, प्रभारी निरीक्षक कोतवाली श्री इंद्रवीर सिंह इत्यादि ने अपने अपने विचार व्यक्त किए। इस अवसर पर जिला विद्यालय निरीक्षक विनोद कुमार, जिला बेसिक शिक्षाधिकारी रामपाल सिंह, उप निदेशक सूचना भूपेंद्र सिंह यादव, प्रधानाचार्य Adarsh Bajrang inter college major Mithilesh Pandey, अधिशासी अधिकारी नगर पालिका बुद्ध प्रकाश यादव, विभिन्न विद्यालयों के प्रधानाचार्य, गणमान्य नागरिक उपस्थित रहे। रिपोर्ट शैलेंद्र त्रिपाठी, चित्रकूट धाम, बांदा मंडल प्रभारी AVP भारत न्यूज़।